राजस्थान में चुनाव भले ही दूर हो, लेकिन माहौल पूरी तरीके से राजनीतिक है। जो स्थायी पार्टियां सत्ता में रही हैं राजस्थान में, उनके अलावा भी इस बार राजनीतिक विशेषज्ञ कह रहे हैं कि अवसर औरों के लिए भी है। तो अवसर जब राजस्थान की धरा में राजनीतिक तौर पर है, तो aimim कैसे इस अवसर को छोड़े। हमारे साथ इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष Asaduddin owaisi जी हैं। राजस्थान राजनीतिक मोड में इन दिनों है, बहुत से कारण है, लेकिन सबसे पहले हम पार्टी राजनीतिक तौर पर बातचीत करेंगे। राजस्थान में अपने राजनीतिक हित, राजनीतिक पहुंच और राजनीतिक कदम कैसे देख रहे हैं?
नहीं, बहुत अच्छा रहेगा हम और इसके लिए हमको मेहनत करना पड़ेगा। यकीनन ये एक चैलेंज भी है और हमारा ऑब्जेक्टिव भी है, तो हम लोग पूरी तैयारी कर चुके हैं और पूरी कोशिश करेंगे कि राजस्थान की जनता का दिल जीत सकें, उनमें एक उम्मीद जगा सकें और उसी को लेकर आगे बढ़ेंगे।
राजस्थान में एक पॉलिटिकल ट्रेंड भी रहा है कि एक बार पक्ष होता है, दूसरी बार विपक्ष, यानी कि भाजपा और कांग्रेस में सत्ताएं बदलती रही हैं। इस बार माना यह जा रहा है कि और भी पार्टियां हैं, खासतौर पर आपकी बात करें या आपकी, दोनों में ही संभावनाएं हैं। कितनी सीटों पर आपको लग रहा है कि राजस्थान में अब संभावनाएं हैं? पूरे राजस्थान में 200 सीटें इस वक्त हैं, कैसे कैसे आप देख रहे हैं? सोशल इंजीनियरिंग की बात करें, प्रत्याशियों पे बात करें, काम शुरू हो चुका है?
नहीं, सोशल इंजीनियरिंग तो यकीनन होगा हमारी पार्टी की तरफ से। अब प्रत्याशियों के बारे में तो थोड़ा टाइम लगेगा, इतना जल्दी तो उस पर आप काम नहीं कर पाएंगे। जैसा जैसा वक्त आगे बढ़ेगा तो ज़ाहिर है उस पर काम होगा, वो सोशल इंजीनियरिंग पर काम होगा, पार्टी के संगठन पर और मजबूती से काम होगा। ये काम तो ज़रूरी है, कर, ये करना पड़ेगा।
राष्ट्रीय चेहरा आप हैं, राजस्थान में कौन रहेगा चेहरा?
अरे बहुत चेहरे आएंगे, फिक्र मत करिए।
एक राजस्थान की पार्टी है बीटीपी, गुजरात में आपने उनके साथ मिलकर अलायंस में काम किया, राजस्थान में उनकी ऑलरेडी सीटें हैं, क्या राजस्थान चुनाव के समय भी ये गठ गठजोड़ लाइव रहेगा?
नहीं, बीटीपी से हमारा गुजरात में जब स्थानीय चुनाव थे उसमें अलायंस था। अब राजस्थान में तो उस सिलसिले में हमारी कोई बात नहीं हुई छोटू भाई वसावा साहब से, तो इस बारे में मैं कुछ नहीं कह सकता।
जी, हालिया बात करें करौली की, करौली हिंसा पे आपने भी कई मीडिया बाइट्स इन दिनों दी है, चूँकि jaipur में आप इस वक्त हैं और करौली में बीजेपी अपनी न्याय यात्रा निकाल रही है और राहुल गांधी न्याय की बात करते रहे हैं, तो किस तरीके से ये जो पूरी करौली का मामला है उस पर आपकी और आपकी पार्टी की निगाहें?
मेरा मानना यह है कि ये अशोक गहलोत सरकार की एक बहुत बड़ी नाकामी है। जब उनके पास तमाम इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स थी कि जब ये यात्रा जाएगी तो गड़बड़ हो सकती है, तो उनको और ज़्यादा एहतियाती इक़दामात करने की ज़रूरत थी और ये उन्हीं की नाकामी की वजह से, उन्हीं की सरकार की नाअहली की वजह से इतना बड़ा एक कम्युनल राइट वहाँ पर हुआ और मासूम लोगों की दुकानों को जलाया गया।
आ, उस बड़ी रैली में ऑब्जेक्शनेबल गाने लगाए गए और फिर कई वीडियोस हम भी देख रहे हैं कि टारगेटेड दुकानें जलाई गई, पुलिस भी पत्थर फेंक रही है। आप जब सरकार में है, जब आपको इतना सब इन्फॉर्मेशन था कि माहौल ख़राब हो सकता है, तो फिर आपने उस माहौल को ख़राब होने से बचाने से क्या किया? कुछ नहीं किया आपने। और जितने भी आप कम्युनल राइट्स के इंक्वायरी कमीशन रिपोर्ट्स पढ़ेंगे पिछले 25-30 साल के, उसमें एक बात साफ और वाज़ेह हो जाती है कि वो रिपोर्ट्स में लिखा गया कि अगर सरकार नहीं चाहती तो राइट नहीं होता, और सरकार चाहती तो राइट होता है। आपने कोई काम ही नहीं किया आपने, बल्कि राइट को होने दिया, इसलिए आज गरीबों को उसका खमियाजा भुगतना पड़ रहा है।
लोग आपकी तरफ भी देख रहे हैं कि आप राजस्थान में जब राजनीतिक ज़मीन तलाश रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं, तो ऐसे मुद्दों पर भी आप प्रमुखता से धरातल पर उतर कर कुछ कहें।
नहीं, हम तो कह रहे हैं ना, हम तो आप, आपने पूछा हमसे कहा है, और हमारी, हमारा मानना यह है कि इस माहौल को बनने में, तैयार करने में दोनों कांग्रेस और बीजेपी दोनों इसमें बराबर की हिस्सेदारी अदा कर रहे हैं। और राजस्थान जनता इस बात को महसूस कर रही है कि एक ये माहौल है, एक इसका फ़ायदा उठा रहे हैं और पीछे कौन जा रहा है। भाई अगर 300 साल पुरानी चूड़ियों की दुकान वो जल जाती है, कपड़े का कारोबार करने वाली दुकान जल जाती है, तो फिर क्या उसका क्या होगा? अगर अशोक गहलोत सरकार इंसाफ करना चाहती है तो हम ये उनसे कहेंगे कि वो एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी कमीशन बनाए और जितने लोगों की दुकानें जली हैं, नुकसान हुआ है, उनको फ़ौरन उनको आप अपने सरकार की तरफ से उनको फाइनेंशियल हेल्प का ऐलान करें। जिनका कारोबार का नुकसान हो उनको हेल्प करें ताकि दोबारा वो अपना कारोबार शुरू कर सकें। और ये बात सब जानते हैं कि कोविड की दो वेव के बाद हमारे मुल्क में गरीबी बढ़ी है, महंगाई आसमान को छू रही है, उसमें इस तरह का कम्युनल राइट होना जिसमें सब दुकानें जलती हैं, कारोबार बर्बाद हो जाता है, लाखों रुपए का नुकसान हो गया, कोई बेघर हो गया, तो सरकार कम से कम ये तो करे कि उनकी मदद करे, इमदाद करे और एक इंडिपेंडेंट इंक्वायरी कमीशन बनाए। सिर्फ एफ आई आर डालने से, अरेस्टिंग करने से कुछ होगा कि भाई हुआ क्यों, जिम्मेदार कौन है, आप बताएं जनता को।
दोषी सामने आने चाहिए। राजस्थान से सटा हुआ जो क्षेत्र है वो गुजरात भी है और राजस्थान से पहले चुनाव वहाँ भी है, वहाँ कैसी भूमिका रही?
नहीं, गुजरात में तो अहमदाबाद में, भरूच में और आपके मोडासा में और और एक मुकाम पर हमारे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जीत कर आए गोधरा में। तो ऑलरेडी हमारा संगठन वहाँ पर अच्छा खासा चल रहा है। साबिर काबुली वाला साहब हमारे प्रेसिडेंट हैं। मैं कल जा रहा हूँ अहमदाबाद को और उसके बाद कंटिन्यूसली अहमदाबाद और गुजरात के मुख्तलिफ मुकामात पर मैं जाऊँगा, पार्टी के लिए काम करूँगा। हम लोग इलेक्शन चुनाव लड़ेंगे वहाँ पर गुजरात में और हमको उम्मीद है कि अच्छा नतीजा आएगा, क्योंकि ऑलरेडी अहमदाबाद में हमारे कॉरपोरेटर्स जीत कर आए, अच्छा खासा वहाँ पर हमारा संगठन बहुत अच्छा मजबूत है, तो हमको उम्मीद है कि इंशाअल्लाह वहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस होगा हमारा।
एक अंतिम सवाल ले लेते हैं। बड़ी संख्या में जो युवा हैं खासतौर पर पढ़े लिखे भी हैं, वो देख रहे हैं कि आपके साथ जुड़कर राजनीति के ककरे पर, पायदान पर आगे बढ़ा जाए। पार्टी किस तरीके से गुजरात और राजस्थान में सपोर्ट करे?
नहीं, हम तो हम तो उनका खुले दिल के साथ उनका वेलकम करने तैयार हैं और उम्मीद करते हैं कि हमारा ये प्रोग्राम जो देख रहे हैं आज ई टीवी के तवस्सुत से, मेरा उनसे पैगाम है कि यू आर मोस्ट वेलकम. हम तो यही चाहते हैं कि आप लीडर बने, आप आगे बढ़ें, फ्यूचर आपका है। मैं यहाँ पर लीडर बनने नहीं आया हूँ, मैं आपको लीडर बनने के रूप में देखना चाहता हूँ कि आप आगे बढ़िए, फ्यूचर आपका है। और भारत का डेमोग्राफिक डिविडेंड उसका यूथ है। अगर 60% पॉपुलेशन 40 साल से कम उम्र का है तो ज़ाहिर है उन्हीं को हमको आगे बढ़ाना है और बराबर बढ़ाएंगे उनको आगे।
तो हमारे साथ बात कर रहे थे Asaduddin Owaisi. करौली हिंसा को लेकर उन्होंने स्पष्ट कहा है कि इस पर एक निष्पक्ष जांच कमेटी होनी चाहिए, साथ ही जिनका नुकसान हुआ है उन्हें तुरंत मुआवजा भी राज्य सरकार को देना चाहिए। वहीं राजनीतिक मंसूबों पर इन्होंने साफ किया कि राजस्थान ही नहीं गुजरात भी इनके आगे आने वाले राजनीतिक कदमों के लिहाज से बेहद अहम है और इन चुनाव में इनकी भागीदारी बेहद अहम होने जा रही है। वीडियो जर्नलिस्ट विजयकरण के साथ अंकित तिवारी, जी मीडिया, jaipur.